नमस्कार दोस्तों आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपनी अप्लिकेशन में काफी अच्छे से काम कर रहे होंगे और जिन लोगों ने भी कल बेड लगाई है और अमाउंट जीता है उन सब को मेरी तरफ से धेर सारी शुब काम ना है जैसे कि मैंने कल आपको अपनी वीडियो में बोला था कि आज मैं आपको पैन कार्ट कैसे अपडेट करना है वो बताऊंगा तो इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिए और उसके बाद में आप यह जान जाएंगे कि आपको अपना पैन कार्ट कैसे अपडेट करना है जब रही होगी इस active का मतलब यह है कि इन्होंने paid id purchase करी है जब आप free id पे काम कर रहे होगे तो यहाँ पे आपको inactive दिखाई देगा जब आप ID purchase कर लोगे तो उसके बाद में यहाँ पे आपको active दिखाई देगा अपनी वीडियो में आपको बताऊगा कि plan कौन कौन से हैं किस तर पहले है user id, name, email id, mobile number, gender, address यह सारी चीज़ें जब आप scroll करके थोड़ा से नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि अधार नंबर यहाँ पे आप अपना अधार नंबर डाल सकते हो यहाँ पे आप अपना pen card नंबर डाल सकते हो आप किसी को अपना nominee बना सक करते हैं जिसमें transaction करते हैं उस bank account की detail डाल दीजें यहाँ पे अपना नाम डालिए अपना bank account number डालिए bank का नाम डालिए FSE code और branch डाल के इस green वाले बटन को दबा के इस चीज़ को update कर लें तो यह सारी details हमारे पास में update हो जाएंगी pen card number डालना इसलिए mandatory है क्योंकि आपकी earning क और एक TDS करता है जो कि comment को जाता है तो अपना pen card please से डालने क्योंकि अगर आपकी pen details update नहीं होगी तो आपको आगे जाके fund transfer करने में परिशानी आएगी आशा करता हूं यह video आपके लिए लाबकारी रहेगी अगर आपका कोई doubt है कोई query है तो मुझे video के comment section में comment करके अपने और पैसा कमा सकते हैं तब तक आप सब लोग अपनी टास्क पूरे करते रहें बिड लगाते रहें और अपनी किसमत को अजमाते रहें नवश्कार